क्या आप आँखों की कमज़ोर रोशनी से परेशान हैं? आँखों पर चश्मा लग गया है और नंबर बढ़ता ही चला जा रहा है। आँखों में खुजली बहुत होती है, आँखों से पानी आता रहता है, या फिर अगर आप कहीं पर भी किसी चीज़ को, काम को करने के लिए फोकस करते हैं तो आँखों से किसी भी तरह की इरिटेशन, ईचिंग आपको फील होती है। तो आज आपके साथ एक ऐसा नुस्खा शेयर कर रही हैं जो कि मात्र पंद्रह दिन के अंदर आपकी आँखों की रोशनी को बढ़ाएगा और चश्मे का नंबर भी कम होगा। अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और ये पुराने ज़माने का बहुत ही कारगर नुस्खा है। नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Healthy Indian Kitchen में। आज का ये नुस्खा पारंपरिक नुस्खा है और ये बहुत इफ़ेक्टिव है, इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। सामने आपको दिखा रही हूँ मैं वीडियो में, यहाँ पर मैंने लिए हैं मिट्टी के दो चिराग। सामने देख सकते हैं आप बहुत आसानी से, एक थोड़ा बड़ा लिया है और एक लिया है मैंने यहाँ पर छोटा सा चिराग। जो बड़ा चिराग आप लेंगे उसे आप चाहें तो बहुत आसानी से मतलब पुराना भी ले सकते हैं, यानी कि अगर यूज़ किया हुआ है तो वो चल जाएगा। लेकिन ये जो छोटा वाला चिराग आपने लेना है ये आपको मिट्टी के ही लेने हैं दोनों, और जो छोटा वाला रहेगा उसको आपने एकदम कोरा लेना है, यानी कि यूज़ ना किया गया हो बिल्कुल भी उसको। इस बात का आपने विशेष ध्यान रखना है। और उसके बाद किसी कपड़े से अच्छे से उसको साफ़ ज़रूर कर लीजिएगा, किसी भी तरीके से, जैसे कॉटन का कोई साफ़ कपड़ा हो, ताकि उसमें किसी भी तरह की धूल मिट्टी कुछ ना हो। इसके बाद कॉटन लेनी है आपने थोड़ी सी और उससे गोल वाली आपने बत्ती बना लेनी है। मुझे उतने अच्छे से बनानी नहीं आती है, लेकिन अगर आपको अच्छे से बनानी आती है तो बढ़िया तरीके से गोल बत्ती बना लीजिएगा, जो सेंटर में रखनी है हमें बड़े वाले चिराग में। इसके बाद आपने लेना है यहाँ पर सरसों का तेल। इसका शुद्ध होना बहुत ज़रूरी है, जितना ज़्यादा शुद्ध होगा उतना ही आपको ज़्यादा फ़ायदा करेगा। तो जो बड़े वाले चिराग में हमने कॉटन की बत्ती रखी है, इसके ऊपर हम सरसों का तेल डाल देंगे। और ध्यान रखना है ये बिना पका हुआ तेल होना चाहिए, पके हुए तेल का इस्तेमाल नहीं करना है यहाँ पर। यानी कि अगर आपने उस तेल में किसी तरह का कोई खाना बनाया है तो वो तेल आप यहाँ पर इस्तेमाल नहीं करेंगे। एकदम कच्चा और बिना पका तेल आपने यहाँ पर इस्तेमाल करना है। इसके बाद आपने यहाँ पर इस ये बत्ती को, ये जो कॉटन की बत्ती हमने तेल के अंदर डुबो कर रखी है, इसको जला देना है। और उसके बाद आपने क्या करना है, ये जो हमारा छोटा वाला चिराग है इसको किसी चिमटे की मदद से आप पकड़ लीजिएगा और इसके ऊपर लगाना है। जहाँ पर ये दीपक हमने जो जलाया है, इसकी जो लो निकल रही है, इसके ऊपर लगाना है। आप सोचेंगे इससे क्या होगा, इससे बहुत कमाल की चीज़ होगी और ये बेहद फ़ायदेमंद है। मतलब पुराने ज़माने का नुस्खा है और बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। तो आपने क्या करना है, चिमटे की मदद से छोटे चिराग को जहाँ लो जल रही है उसके ऊपर लगाना है। ध्यान रखिएगा थोड़ा ऊपर ही रखिएगा, अगर पूरी तरीके से उसको उसके ऊपर ढक देंगे तो ये जो आ, मतलब चिराग जल रहा है वो बुझ जाएगा। तो इसलिए थोड़ा ऊपर पकड़ के रखिएगा इसको। और मात्र कुछ ही सेकंड्स में आप देखेंगे कि चिराग के अंदर ना अच्छे से कालापन आने लग जाता है, यानी कि स्याही बनना स्टार्ट हो जाती है और ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। अगर आपकी आंखों में बहुत ज़्यादा खुजली होती है, इरिटेशन बहुत होती है, आंखों से पानी आता है या फिर आंखों की रोशनी कमज़ोर है, चाहे आप बड़े हैं, बच्चे हैं या बूढ़े हैं, हर किसी को ये नुस्खा फ़ायदा करेगा। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ, देखिए स्याही बननी शुरू हो गई है। बस आपने अच्छे से इसको होल्ड करके रखना है इसके ऊपर।
इसमें लगभग आपको मुश्किल से पाँच मिनट लगेंगे पूरी स्याही बनने में जितनी हमें चाहिए। और इसे आपने दो दिन में एक बार बनाना है, यानी कि इस स्याही को दो दिन तक इस्तेमाल कर सकते हैं। दो दिन के बाद आपने फिर से इस स्याही को बनाना होगा, यानी कि इसको ज़्यादा लंबे समय तक बना करके नहीं रखना है। इसको फ्रेशली दो दिन तक इस्तेमाल किया जा सकता है। आगे इसमें हम एक और चीज़ ऐड करेंगे जो कि हमें और भी ज़्यादा फ़ायदा करेगी। तो सबसे पहले हम अच्छे से ये जो स्याही इसके अंदर बन रही है इसको बना करके तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए स्याही जो है बढ़िया तरीके से बन चुकी है और ये काफ़ी गर्म है, तो हम यहाँ पर जो है सावधानी के साथ इसको प्लेट में रख देंगे चिराग को। और इसके बाद आपने यहाँ पर इस्तेमाल करना है गाय के घी का। गाय का घी हमारी आंखों के लिए बेहद बेनिफिशियल होता है, आंखों की रोशनी बढ़ाने में काफ़ी मदद करता है। जो लोग सूखी आंखों की वजह से परेशान रहते हैं, उसमें खुजली होती रहती है, उनके लिए गाय का घी बहुत बेनिफिशियल है। आंखों की रोशनी बढ़ाने के साथ साथ चश्मे के नंबर को कम करने का काम भी करता है। तो यहाँ पर आपने थोड़ा सा गाय का घी डाल देना है, गर्म चिराग में ही डालेंगे ताकि ईजिली पिघल जाए। इसके बाद आपने इसे उंगली की मदद से, थोड़ा ध्यान से कीजिएगा, ज़्यादा गर्म ना हो, उंगली की मदद से इसको मिक्स कर लेना है। इसके बाद आपने यहाँ पर बहुत आसानी से इसका इस्तेमाल करना है। जैसे कि क्या करना है, जब ये ठंडा हो जाए, बिल्कुल ठंडा हो जाए, तो क्या होगा, घी इसमें जम जाएगा, अच्छे से मिक्स तो हो जाएगा काजल के साथ, उसके बाद जो घी है वो जम जाएगा। इसके बाद आपने इसे उंगली की मदद से ही काजल की तरह अपनी आंखों में लगाना है रोज़ाना रात को। ये काम सिर्फ रात को करना है और डेली करना है, कम से कम पंद्रह दिन तो ज़रूर कीजिएगा, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। और अगर आप चाहते हैं कि आपको इसके पूरे फ़ायदे मिलें, चश्मा हट जाए, तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप इसे कम से कम तीन महीने तक इस्तेमाल कीजिएगा। इस नुस्खे को डेली बनाना है, मतलब दो दिन तक मैक्सिमम बना के रख सकते हैं और दो फिर उसको यूज़ कीजिएगा, फिर से बनाइएगा। इसी प्रोसेस को आपने करना है। जब आप बत्ती जलाएंगे, वो यानी कि तेल डालेंगे, वो शुद्ध होना चाहिए और उसके बाद जो आप ये इस्तेमाल करेंगे घी, ये भी शुद्ध होना बहुत ज़रूरी है। तो काजल को जब अपनी आंखों में लगाएंगे तो आंखों से जुड़ी हुई सारी समस्याएं बिल्कुल दूर हो जाएंगी। इसके साथ साथ एक छोटा सा काम आपको और करना है, रोज़ाना रात को गाय का शुद्ध घी लेना है और इसे हल्का सा मेल्ट कर लेना है। गुनगुना गुनगुना सा भी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर का हो, सिर्फ मेल्ट किया हुआ होना चाहिए। इसको आपने जो है किसी भी ड्रॉपर की मदद से अपनी नाक में दोनों तरफ एक एक बूंद डालना है और ये भी रात को ही करना है। लगातार पंद्रह दिन तक करेंगे, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे और इसे कंटिन्यूअसली तीन महीने तक करेंगे तो चश्मा बिल्कुल हट जाएगा। बच्चे हों, बड़े हों, बूढ़े हों, सभी को इसका फ़ायदा मिलेगा। साथ में जब आप नाक में गाय का घी डालते हैं तो माइग्रेन से भी छुटकारा मिलता है। सर भारीपन की दिक्कत है, चक्कर आते हैं, याददाश्त कमज़ोर है, बाल झड़ते हैं, चेहरे पर ड्राइनेस रहती है या स्किन में ड्राइनेस रहती है या आंखों की रोशनी कमज़ोर है, इन सब में आपको जब गाय का घी आप नाक में डालते हैं तो बहुत बेनिफिट्स मिलते हैं। तो आज का ये वीडियो अगर आपको ज़रा सा भी काम का लगा है, बेनिफिशियल लगा है, तो इसे लाइक कीजिएगा, सभी के साथ शेयर कीजिएगा इस नुस्खे को, ताकि सभी इसका इस्तेमाल कर सकें। फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye.